हेलो बच्चो नमस्कार पूरी RWA टीम की तरफ से आप सभी को और पूरी टीम को जैसा कि आप सब लोग एक साथ देखना चाहते हैं अपने एक्जाम से जस्ट पहले तो उसी क्रम में उसी सोच से ये हमने ये चीज ये मिशन चलाया था कि आप सभी टीचर्स की दुआई ले क करके जाएं एक्जाम में जितना मन आपका होता है अपने टीचर्स से मिलने का उतना ही मन हम लोगों का भी होता है आप से मिलकर और आपको जो सुब कामनाएं देने का तो ये मौका हमें भी मिलता है उसी हिसाब से तो बच्चे सभी लोग की तयारी तो पूरी है ही इसमें क कोई सक नहीं है अपनी तयारी पर भरोसा रखना सीखिए और डर सब को लगता है एक्जाम से पहले जाने का चाहे कोई 270 वाला बच्चा हो इसमें कोई भी अपने मन में यह नहीं पालना है कि मैं डर रहा हूं मुझे तो ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं सब 170 वाला बच्चा हो चाहे कोई 170 वाला बच्चा हो इसमें कोई भी अपने मन में यह नहीं पालना है कि मैं डर रहा हूं मुझे तो ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं सब कुछ भूल गया हूं सब कुछ याद आ जाएगा आपको आपके हाथ में एक्जाम देने के बाद वच्चे जब एक्जाम सेंटर तक अगर हम पहुँचते हैं न तो यह सारी चीजें हमारे दिमाग में चल रही होती हैं और उस टाइम तक आप देखना जब आपके हाथ में पेपर तक आने तक न ठंड भी उतनी नहीं होगी लेकिन एक कपकप इसी बंदी रहेगी जैसे ही पर पेपर में ध्यान जाता है यह सब चीजें दिमाग से दूर चली जाती हैं और फिर सिर्फ हमारे प्रदर्शन के वही दो घंटे बचते हैं उन दो घंटे में पुरी जान लगा देना बच्च जो भी आपने कुछ सीखा है उसको बिल्कुल सांत मन से और बिल्कुल एक जैसे आप यह समझ रहे होना नॉर्मल मॉक टेस्ट देते हैं वैसा ही एक मॉक टेस्ट है वो बिल्कुल ऐसा उस टाइम पर आपको कुछ भी नेगेटिव नहीं सोचना है तिर्फ यह सोचना है य और समय आपको पूरा पढ़ जाएगा यानि जल्द बाजी में घलत करने से बच जाना और समय आपको पूरा पढ़ जाए पूरे दो घंटे टाइम का सोट ना हो यह दो चीज़े अगर आपने अपना ली तो मुझे लगता है कि आपका नंबर आने के चांसे बहुत जादा बढ़ जाएंगे बचो इस बार एक्जाम सेंटर्स पर हमने देखा है कि बहुत सारे बच्चों के हो सकता है कोई जिसने आपके साथ फॉर्म भरा आपके आसपास का आपके जानकार आपकी अगली या पिछली सीट पर बैठा हो तो उस चीज से वह हो सकते बहुत सारे बच करवाएगा इन चीजों में आपको क्लास का माहौल खराब नहीं करना कि भरती बोड़ भी सकत है उन्होंने ये लाइन जो एक लिखी है इस बात पर भी कि भी एक तीसरा पॉइंट है भी नोटिस जारी किया था कि जो क्लास के माहौल को भी खराब करेगा क्लास में नकल करे यह करवाएगा उसको परिक्षा से डिबार कर दिया जाएगा नि परिक्षा में बैठे नहीं दिया जाएगा आगे से भरती बोड़ की में किसी में और उसके खिलाफ जरुरत पड़ी तो कानोनी कारेवाई और एफ आयार तक की जा सकती है वच्चो ऐसी चीजों में माहौ खराब ना करें और अपना जितना पेपर आ रहा हो उसको बहुत ध्यान पूर्वक करें उसी में आपकी भलाई है उसी में आपके आगे वाले की भलाई है उसी में आपके पीछे वाले की भलाई है इस बार बोड़ बहुत सक्त है बहुत सावधानी से पेपर करवाया जा र रहा है यह इसलिए ही की जा रही है कि अच्छे बच्चे या जो योग बच्चे हैं जो लायक बच्चे हैं वही जगेतक पहिंच पाई तो इसमें सहयोग करना हमारा भी बनता है आपका भी बनता है तो बच्चे सारे टीचर्स आपके सामने हैं जरूर कुछ ना कुछ मैं चाहूंगा कि भाई यह भी कुछ बोले और आप जरूर इनके मुखवानी से जरूर कुछ कुछ सुनना चाहूगे जरूर कि दीशी बात है तो मैं चाहूंगा कि भाई आप सभी टीचर्स जो है बच्चों को थोड़ा सुबकामने अपने इस्तर पर दे तो पहले हम राहूल सर्मा सर को माइक देते हैं रीजनिंग वाले सर आपके प्लीज नमस्कार दोस्तों सबसे प कुष्ण को कर रहे हो आपको लग रहा है कि वह कुष्ण थोड़ा बहुत टाइम टेकिंग हो सकता है देखने में तो आप उससे बचने की कोषिस करना सुरूवात में क्योंकि रीजनिंग में और मैथ में कुछ कुष्ण ऐसे आ जाते हैं जो टाइम टेकिंग होते हैं और परिसान करते हैं बच्चों को, तो उनसे सुरुवात में बचना, उनको सुरुवात में आप स्किप कर सकते हैं और लास्ट में आपके पास समय बचे, तो आप उनको कर लेना, दूसरी बात, जब भी आप अपना गोले भर रहे हो, तो उसका बहुत ज्यादा ध्यान रखना है कि आप मानलो ऐसा मत कर देना कि 20 वे कुशन का गोला आप 21 वे में जाके भर दो उससे 4-5 कुशनों का नुकसान हो जाता है कभी-कभी ठीक है तो जब भी गोले भर रहे हो तो उसका थोड़ा सा ध्यान रखना 20 वे कुशन का गोला उसके सामने 20 वाले में ही भरना इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान से रखना ठीक है तो सबी को मेरी तरफ से All the best Thank you Raoul sir बहुत अच्छा suggestion आपने दिया बच्चों को और ये बिलकुल सामने line वाली बात जो बोली है 20 वा question आपने वहाँ पढ़ा है तो वह एक बार जैसे हम line से भरते चले आते हैं 17, 18, 19, 20 BCDA BCDA उसमें भरने लगे लेकिन जो BCDA भर रहे हो तो ये भी देख लो वह मिलान करके भी या वह 20 वे पई आ रहा है या नहीं आ रहा है परना वह बच्चे पूरा करा कराया ना से एक बार अगर गलती हो गई तो फिर उसको मिटा भी नहीं सकते फिर वह पर्मानेंट हो गया यह नुकसान है ओफ-लाइन का उनलाइन होता है तो आप कितनी बार भी दूसरा टिक कर सकते हो चलिए यह सब के लिए खैर साफधानी वरतना बस चलिए बहुत बढ़िया और मैं बहुत सारे बच्चों के कमेंट देख पा रहा हूं कि देखिए जितने सारे टीचर्स हैं आप मुझे पता है कि उनको तो यह तो आप सब के सामने बोलेंगे इसलिए आप इनके बारे में नहीं पूछोगे जो नहीं है आपर उनका नाम जरूर ले आओगे तो भाई राहुल तेवतिया सार इसलिए नहीं है कि रात दो बजे तक उन्होंने आपकी क्लास ली है और रात पूरे रात वो सो नहीं पा आपके उपर आप बोलना बच्चों को जोबिया तो दीपक सर आपके बीच है और ये भी कली आया हमारे बीच महरास्ट से आपको बदाई देने चलिए आगे की बात कर लेते हैं अप अजीत सर से तो अजीत सर प्लीस थैंक यू सर पहले तो मैं सभी बच्चों को सुबकाम कर देना कभी आपने पूरा पेपर बहुत अच्छे से कर लिया सारी तैयारी आपकी थी अगर वो नंबर आप गलत कर आए तो सारी महनत पर पानी फिर जाएगा तो वो ऐसा मत करना बड़े आराम से करना हो जाएगा टेंशन फिरी होकर करना बाकी सारी चीज़ें सर ने बत सब्सक्राइब करना है तो मैं चाहूंगा फिर थोड़ा बच्चों में भरोसा तभी आप आएगा जब केस पाल सर थोड़ा बोलेंगे जरूर्व कि नवस्ते सभीकू पहले तो सर ने सब कुछ वताई दिया मैं तो सर के सामना बोलना जाता वल्दा बेस्ट सभी यह सब्सक्राइब करोगे ना तो इनका इनका इनकी इसमें यूपी जी के के देखियो मेरी पढ़ाई वह कितनी आई एक चुटा उसमें से नहीं चुटा जो मैं ना पढ़ाया हो ऐसा तो नहीं बच रहा कोई नहीं मुझे जबाब देना पढ़ाईगा ऐसे करते हैं क्यों आपने पढ़ाया हो उससे कोई भाहर तो नहीं आया है तब हि हमारे हर कोई टीचर यह कोसिस करता है कि उसका पढ़ाया हुआ एक्जाम में आए और सारा आए, ऐसा कोई कुश्चन बाहर ना आए, कि जो उसने ना पढ़ाया हो, ठीक है, तो ऐसा एक प्रियास मेरी तरफ से रहता है, सभी टीचर से पूछने का, ताकि बच्चों को बहतर से बहतर रिजल्ट दिया जा सके, आगे बात कर लेते हैं, भावना मेम की, और इन् सब्सक्राइब के बात में, एड्मिट काड आ चुका है, उस पर जो भी इंस्ट्रिक्शन्स आप लोगों के लिखे हुए हैं, उनको एक बार अच्छे से पढ़ लीजेगा, कौन से डोक्यूमेंट्स ले जाने हैं, जैसे आइडी के तोर पर आप लोगों को आधार काड, यह सब लिखा होगा उसमें, तो वो जरूर ले जाएं, और साथ में कौन सी चीज़े नहीं ले जानी है, इस चीज़ को भी अच्छे से पढ़ लीजेगा, क्योंकि कई बार आप एक्जाम सेंटर पर पहुँचते हो, और वहां आपको एंट्री नहीं देते हैं, या कुछ चीज़ें आपके साथ होती हैं, जिनके साथ आपको एंट्री नहीं दी जाती है, तो आप परिशान होते हो बिना मतलब आपका दिमाग थोड़ा से अपसेट हो जाता है, कि अपने समान को कहां रखें, या जो भी कुछ यह चीज़े होती हैं, इन सब से बचने के लिए एक बजे से तो सुबह आठ बजे से अंट्री शुरू हो गई है, साड़े नौ बजे गेट बंद है, वाज़ा नौ, तीस मिनट और एक सेकंड पर आप गेट में नहीं घुश सकते हैं, इतनी सकता ही है, ठीक है, ऐसे ही साम को धाई बजे के बाद एक सेकंड भी हुआ, आप ग परस बन नहीं पाए, तो उनको वहाँ बेज देंगे, जहां बच्चे कम हो और उतने सेंटर्स जादा हो, तो अलिगड फिर जगे वहाँ, अब वो कितनी भी दूर हो सकता है, जहां उनको जगे मिलेगी फिर वहाँ बेजेंगे, ठीक है, पहले प्रियास है कि आपके ग्रह दीपक भाटी सर से, जिन्होंने बहुत, मुझे भी बड़ा संसे था इस बात पर, कि 40 दिन, 42 दिन में पूरा मैट्स कैसे खतम किया जा सकता है, वो कैसे हम बड़े चिंतित थे इस बात को लेकर, सिर्फ मैट्स को लेकर, बागी सब सब्जेक्ट के सब टीचर्स ने भरोसा दिला दिया था, कि हाँ सर, हो जाएगा, थोड़ा सा प्रियास करेंगे, हो जाएगा, लेकिन मैट्स की चिंता मुझे भी थी, क्योंकि मैट्स का टीचर हो, मुझे भी पता है, कि बच्चे को छोटी-छोटी चीज नहीं आती, वो भी समझानी पड़ती है, तो बहुत सारा प्रियास था कि मैट्स बिल्कुल समय से खतम हो जाए, और सर ने वो करके दिखाया है, तो दीपक सर की द्वाएं, आपके साथ रहें, आसीस रहें, तो मैं चाहूंगा, वो भी आपके लिए दो सब्द जरूर बोलें। अपना 100-200% दिया, बचे अब अंत समय में मैं यही कहूंगा कि कल आने वाले एक्जाम में आपकी जो मेहनत है, पिछले डेड़ दो महीने में जितना भी आपने जितने भी घंटे आप पड़े हो, वो पूरी-पूरी रिफलेक्ट होगी और सत पिर्तिसत आप उसमें माक्स कर रहे होंगे अपनी मेहनत, आपकी मेहनत बेकार नहीं जाएगी, ठीक है, तो मेरी तरफ से आप सभी को all the best अच्छे से परफॉर्म करना, बहुत बढ़िया सर, और ममतिश सर के उच्छे पर आजाओ आपने हिंदी में बहुत जोर लगाया है, नवीन सर के बाद हम बड़े चिंतित थे, कि नवीन सर के बाद किसको दे हिंदी, और क्या बच्चे एक्सेप्ट कर पाएंगे, तो नवीन सर ने भी बोला, बच्चों ने भी विश्वास दिलाया, बच्चों को भी विश्वास उन्होंने दिलाया, दूसरी बात, इन्होंने बहुत सारे प्रक्टिस सेट्स आपके यूट्यूब पर फ्री बी लिए, तो बच्चों ने वहां भी इनके पढ़ाने की सैली देखी, तो हमने ऐसे ही एक दिन में इर्दिया आपके सामने इनको, और वास्तम में जो जान ही होने हिंदी के उस बैच में लगाई है, वो काबिल तारीफ है, इसका आपको कल रिजल्ट भी मिलेगा जब आप एक्जाम दोगे, या एक्जाम नहीं भी दोग मानलो जिनका परसों को एक्जाम है, तो एक्जाम पेपर देखते ही आपको पता लग जाएगा, कि वास्तम में कि महमतेश सर ने बहुत जादो भिखे रहा है, चलिए महमतेश सर प्लीज, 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 नमस्कार, सबसे पहले तो मैं अंकित सर का और सभी अपने अध्यापकों का धन्यवाद करना चाहूंगा, कि इन् एजाम को करते समय प्शेण को पूरा जरूर पढ़ फढ़ीजेगा, क्योंकि हिंदी में जब परियाओ बाची आते हैं तो उस परियाओ बाची में नहीं वाला जादा तर पूछा जाता है प्रशन में, ताकि बच्चा और हल्का परियाओ भी होता ह्ता है, ज्यादा और यह बहुत बड़ी गलती हो जाती हिंदी में नहीं हर एक प्रशन को पूरा पढ़े मैं तो यही कहना चाहता हूं तो आपके एक्जाम के लिए बहुत-बहुत सुबकामनाए और अपने एक्जाम को अच्छे से करिएगा बाकि आप लोगों ने बहुत मेहनत की है उसका प लेकिन आपको सुबकामनाए देने आगरा से आए हमारे बीच आगरा से क्लास ले रहे होते हैं डेली लेकिन इस वीडियो की वज़े से आपके बीच है और बहुत प्यारे सर हैं बहुत गोलू-बोलू सर आप इनको बोलती हो है भी तो आप जो है मैं कहूंगा कि जो है चीजों की नॉलिज रखते हैं और बहुत अच्छे से गाइड करते हैं तो चाहूंगा यहां भी जरूर से थेंक्यू सर थेंक्यू बच्छो वाकी तो सारी वाते बताई दी आपको जो एक्जम रिलेटेड है मैं बस लास्ट बात आपस यह बूलूँगा कि जैसे जब चुन कुशन सोते हैं वो तक जाते हैं किसी सैट में सुरु एक फ में इतने जादा अपने होते हैं जिस सैट में जिसको वी शूरुवात में टॉफ मिल गए उससे बिल्कुल अपना आगे की कुश्चन को देखना वहां पर यह सोच और यह तो पेपर बड़ा हाड है जब रखना जैसे आप अपनी मेंटिलिटी बना लेते हो आगे तक फिर आपका वैसे परफॉमेंस होता है तो बस एक यह बात बची हुई थी तो जो मैंने आपके बीच में रख दी और जब तो आप उस गोली को फिल करो ना तो यह ध्यान रखना कि वह इंदर उदर ना निकल जाए तो पर उसकी बाउंडरी को देखते हुए उसको बिल्कुल क्लीन भरने में लग जाएंगे और वॉल पैन का तो यूज करना है वॉल पैन का जिसका थोड़ा बहुत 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 ब भरे आप अपना टाइम खराब करते हाँ बस दूसरे गोले से टच ना हो इतना बाहर मत निकाल ले ना अगले को भी टच कर रहा है पर जो तुना भी मतलब मतलब उसकी चंता मत करना बहुत जादा है ना बाकी तो सब ठीक है सर ने बिलकुल सही चीजे बताई है और वास्त पड़ा है इतना यह सोच अपने दिमाग में हमेशा रखना जो एक्जाम में आप से नहीं हो रहा तैयारी के बाद वो होगा किसी से भी नहीं तो आप बहतर एक्जाम कर पाओगे यह सोच रखोगे तो अब बात कर लेते हैं आपके रीजनिंग के जादूगर संदीब सर से यह बहुत मेहनत उन्होंने भी की है यूट्यूब पे आपके लिए लगातार तो माता नजने की यह बहुत नमस्कार वैसे तो सारी बातें आपको पता चली गई हैं सब कुछ सर ने निर्देश आपको देई दियें बस मैं यही कहूंगा कि एक तो एक्जामिशन हॉल पर बिल्कुल टाइम से पहुंच जाना और बिल्कुल डरना तो ही नहीं आपने जो मेहनत करी है वह बिल्कुल बेकार तो नहीं जा सकती है अगर इतनी मेहनत करी तो उसका फल भी आपको जरूर मिलेगा प्यारे बच्चे बस यह कहूंगा कि आपको सारे क्वेस्चन मतलब यह है कि एक नंबर से सुरू करके लाश्ट तक जाना जरूर है और यह तब संबब हो पाएगा जब आप कठेन प्रेस्टों में उलजकर ही नहीं रह जाएंगे हमेशा याद रखेंगे कि एक प्रेस्टों यह निर्धारित नहीं करता है कि वह आपको सफल होने देगा हो जाता है और लाश्ट में ऐसा हो सकता है कि दो चार क्वेश्टन हमारे आते हुए हम वहां तक पहुंच भी ना पाएं दूसरा यह कि हमें समय में इतना ध्यान रखना है कि क्वेश्टन आता हुआ गलत ना हो और प्यारे बच्चे जो आपने मेहनत करी है वो निश्चित प्यारे और गृष्ट समवें आतों देजहरे हैं देहान रखना मुश्किल में होसलों को आज माना सीख लो बुश्किलों में होसलों को आज माना सीखलो दर्द में भी यार मेरे गुन गुना न सीखलो डर गया जो डूबने से पार क्या कर पाएगा इसलिए समुंदर के किनारे घर बसाना सीखलो घर बसाना सीखलो धन्यवाद नमस्कार बहुत बड़िया संदीव सर इसी के लिए बच्चे उम्मीद कर रहे थे आपसे कि जरूर आप कुछ उत्साप भुगोगे उनके अंदर और बच्चे आप लास्ट में आपके नभीन सर आते हैं और जो है प्रॉपर मैं चाहूंगा कि वो गाइडेंस दें आपको और आपने पता ही है कि नभीन सर का रॉल हर बच्चे की सफलता में होता है चाहे को कोई भी भरती हो जीएस के पार्ट पर बहुत भरोसा बच्चे नभीन सर पर करते हैं और यहां हिंदी में बहुत सारे बच्चे मैं कहूंगा कि पहली वीडियो जितने बच्चों ने वो देखी है उ तो उस हिसाब से ऐसा लगता है कि नवीन सर को यूपे पुलिस की तैयारी करने वाले हर बच्चे ने देखा है इस तरह से वो लग रहा है तो बच्चे आप लोग नवीन सर को सुनना चाहते थे बहुत देर से इसलिए मैंन को लास्ट में ले करके आया हूँ और अब वो के लिए जिन साथियों का 17 और 18 तारिकों एक्जाम है साथी मैं आप से यहां बहुत महत्पूर्ण बाते करने वाला हूं जो आपके बविश्य के लिए बहुत जरूरी है तो सबसे पहली बात तो चिंता नहीं करनी है इस बात के लिए सबी लोग आप से इसलिए कहते हैं कि वो चिंता आप सच में ना करें लेकिन दोस्त होता क्या है कि एक्जाम के लिए वो बाई डिपॉल्ट है चिंता होगी ही जिस चातर ने महनत की है जिस चातर ने दम लगाया है तो उसको एक चिंता होती है और मैं कहता हूं कि यह सकारात्मक चीज है अगर आपने महनत की और चिंता होती है तो यही आपके उत्साहा को बढ़ाती है इसी की वज़े से आप आज तक आगे बढ़ते रहे इसी की वज़े से आपने एक बहतर तयारी की और मेरे दोस्त विस्मात मानना आपने बहुत सांदार तयारी की तो एक बात आती है कि संगरसों की समर भूमी में कोई हम से पूछे कि हम कैसे हैं काल चक्र के चबर चक्र विहू में फसे हम बिलकुल अभिमन्यू जैसे हैं और दोस्त आपकी इस्थिती अभिमन्यू के जैसी है तो अभिमन्यू आ कहते हैं कि वो सातो चक्रों को तोड़ना कि सातों चक्र जानते हैं, उन सातों चरणों को पार करेंगे और अंतिम सेलेक्शन भी आपका होगा और आप सब से बहतर करके आएंगे तो कहते हैं ना कि एक दिन अपना सपना भी पूरा होगा और एक हाथ में मा का हाथ और दूसरे हाथ में जाइनिंग लेटर होगा और ये सच होगा साथी इसी दिन के इंतिजार के लिए आप सब ने मेहनत की आप सब लोगों ने दिन और रात दौनों एक किये साथी और जबरदस्त मेहनत आपने की ये तो हुए साथी all the best की बात दूसरी बात जो मैं आप लोगों को बता देना चाहता था कि आपने अभी देखा होगा कि जब कभी साथी परिक्षा आती और offline mode में और इतने सारे center तो आपने आज खबरे या आप लोग पिछले कुछ दिनों से खबरे सुन रहे होंगे कि paper leak जैसी खबरे हैं तो बहुत सारी चीजे क्या हैं आप देखेंगे कि कल तक आपके सामने आएंगी कि कहीं पर paper आपका leak होने की खबर होगी कुछ होगी जिनकी सत्ता के बारे में आप कुछ नहीं जानते होंगे बहुत सारी खबरे ब्रहमक होगी और इस बार सरकार ने बहुत सांदार तरीके से इस परिक्षा को आयजित करने के लिए दोस्त हर एक सेंटर पर एक static magistrate और एक आपका central administrator यानि की केंद्रिय विवस्थापक की स्थापना की है हर एक परिक्षाइस्थल कैमरे की निगरानी में है हर एक परिक्षाइस्थल साथी पुलिस की मौजूदगी से है और सरकार ने कि इस परिक्षा को बहुत ही पारदर्शिता के साथ कराया जाए इसके लिए बड़े step लिये हैं और सरकार सजग है कि ये ना हो ठीक है लेकिन साथी इसके बाद में जैसे आप परिक्षा दे रहे हैं तो आपको इस बात का धियान देना है कि कहीं सच में कोई गड़बर तो नहीं हो रही है गड़बर दो तरह या कि कल आपको देखने को मिल सकती है जिनके परतिय आपको सचेत रहना है कि आप उस exam hall में ये देखें कि यार सच में कहीं पर cheating चल रही है या cheating का कोई सिकार आप देख रहेंगे किसी ना किसी को किसी परतियक्ष तरीके से कोई मदद पहुचा ही जा रही है ये आप वहाँ देखते हैं दूसरी चीज हो सकती है कि साथ ही आपका कई ऐसा हुआ है कि जिन बच्चों ने form साथ भरे उनका center भी एक जिगह चला गया है और पास ही में center भी चला गया है तो ऐसा भी हो सकता कि आप अपने दोस्त आपके पड़ोसी आपका गाउ का कोई बच्चा आपसे परिक्षा में परसन पूछे आप उसको बताने में indulge हो आप उसको बता रहे हैं साफ तोर से सरकार निर्देश दिये हैं इस पिरकार की कार्यविधी में कोई भी चात्री यदी आपका सनलिप्त पाया जाता है तो उसकी जो कैंडिडेचर है यानि की आपका साथी जो ये कैंडिडेचर अपनी यूपी परिक्षा के लिए का इसको cancel कर दिया जाएगा और अगामी किसी भी परिक्षा के लिए आप फिर वैद नहीं हो पाएगा या आप बैठ भी नहीं पाएगे किसी परिक्षा में पता चले उसका भी नहीं हुआ और आपका भी नहीं हुआ तो सबसे बड़ी duty क्योंकि आपको माता-पिता को आपको इसकी सबसे ज़्यादा जरुवत थी तो किसी के प्रकार के किसी भी emotional चीजों में बहकावी में आकर के अपने समय को खराब ना करें दूसरी चीज में आपको बता देता हूँ गौर्मेंट ने अभी 10 जनवरी को टीट किया था कि आगामी भरती परिक्षाओं को सुचिता पूर्ण तरीके से संपन कराये जाने हैं तू बोर्ड कटीबद है इस कारिये में आपका सहयोग भी आपक्षिता यानि वो इस्टूडेंट से उमीद कर रहे हैं कि आप भी इसको पारदर्शिता के साथ कराएंगे प्रकिरिया को हानी पहुचाने संबंदी किसी भी प्रियास की जानकारी सतरक्ता.polisboard.gmail.per कल साथी आप कोई घटना देखते हैं आपने देखा कि आपके सेंटर पर किसी परकार की ऐसी गतिविधी में कोई सामिल है आपको लगा कि भाई ये चीटिंग है तो ये चीटिंग है साथी उसका एक साक्षे होगा आपके पास कोई फॉन वीडियो आप बनें अब क्या है आप किसी भी परकार के वहाँ सोर सराबे से या किसी भी परकार के वीडियो बनाने से बचने के बजाए है कि आप उस साक्षे को यहाँ पर सतर्प्ता.polisboard.gmail.com पर भेजे यह तो साक्षे की बात भी भेजने की आगे दूसरी चीज वहाँ पर जो इस्टेटिक मजिस्ट्रेट मेरा सब्द फिर से सुने इस्टेटिक मजिस्ट्रेट हर सेंटर पर है और उसको इसी बात के लिए न्यूक्त किया है कि आपकी परिक्षा पारदर्शिता के साथ हो आप वहाँ जाकर के तुरंट सिकायत करें ठीक है इसी के लिए मैं आपको एक और गॉर्मेंट का यहाँ पर पढ़ा देता हूँ इन्होंने बोला प्रिस्ट्रिक्षन प्राप्त करें किसी अभिरती का बायोमेट्रिक मिलान यानि कि कोई भी फर्जी तरीके से परिक्षा देने जा रहा है बायोमेट्रिक प्लान अभिलेख आपकी जो पहचान है वो गोपनिय रखी जाएगी आनि नहीं बताये जाएगा कि आप यह सूचना भेज रहे हैं कि यह आपके द्वारा भेजी गई है अगला नोट है यहाँ पर चीजे किलियर की गई है जूटी एवं ब्रहमक सिकायते ना करें क्योंकि इससे समय और संसा परकशाओं में यह देखा है हम इससे जूझे भी है हमने महसूस भी किया है कि कभी भी जब परकशा होती है तो उस परकशा के बाद में आप देखेंगे बहुत सारी खबरे ऐसी आएगी जो भामक होंगी बहुत सारे लोग क्यूंकि दोस देगो एक्जाम देने वाले मेरा selection तो होके रहेगा, मान के चलो 2,5, 3,000,000 बच्चों ने माल लिया कि मैं selection की दोड में सामिलू, अब बाकी 48 में से 3,000,000,000 बच्चे जिनकी परिक्षा बेकार हो जाती है, या जिनको उमीद नहीं रहती, उनका number आता है, तो वो क्या करने लगते हैं, इस तरह की खबरों क बहुत ज़्यादा फैलाने लगते हैं कि पेपर कैंसिल हो, या ये दुबारा होना चाहिए, उस तरह की खबरों को, क्यूंकि उनका number ज़्यादा होता है, और ऐसे में क्या उभर के आते हैं, कुछ आपका लोग जो YouTube पर ऐसी वीडियो बनाते हैं कि उनको आपका जो support मिले, क्यूंकि वो उनके लिए एक मौका होता है, वो ऐसे ही समय पर लोग आपको जागरूख होते हुँ दीखेंगे, वो आपको पहले कभी नहीं दीखेंगे ना बाद में, इस समय पर वो जागरूख होंगे, और आपके हितेसी बनने का परियास करेंगे, और आप भावनात्मक रूप से उनकी तरफ चले भी जाते हैं, क्योंकि दोस्त आप जानते हैं कि हम इसको मांसिक रूप से जहिल चुके हैं, और सायद ये बार-बार होता है, तो आप लोगों से प्लीज मेरी रिक्वेश्ट है कि आपको कोई भी अगर सक होता है किसी एक चीज पर, कोई वेक्त बताएगा कि किस तरह से हमको ये चीज उठानी है, अगर ये सत्य था, लेकिन अगर सत्य नहीं है, भ्रामक है, बस कुछ बात एवई, इंदा एयर, हवा में कुछ बाते चल रही हैं, तो मैं आप लोगों से रिक्वेश्ट करूँगा कि उस तरह की चीजों में आप सामिल नहीं होंगे, और आप एक विवेक के साथ में बहुत धिक तरीके से डिसीजन लेंगे, कि कौन लोग इसके पीछे होते हैं, वो कौन लोग होते हैं, जो इस तरह की परिक्षाओं को कभी लीग कराते भी हैं, या लीग कराने के पीछे मुख्य रूप से जिम्मेदार कौन ह फिर उसके परती एक्सन होना चीए, गौर्मेंट की तरफ से ठीक है, तो आप लोग इन सारी चीजों का ध्यान रखेंगे, और उम्मीद करूँगा कि आप साथी फतह करके आएंगे, अपने परिवार का, अपना स्वैम का, खुद का जो मान है उसको बढ़ाएंगे, इस व हमार सीट को फिल करने में कितनी सावधानी रखनी है, बस एक छोटी सी चीज मैं आप से एड करना चाहूँगा, कि एक पेपर के, मान के चलो, उसको पांच-छे परिशन होंगे एक सीट पर, उसके गोले जो होंगे ना भाईवा आप तुरंत भरते रहना, बहुत सारे साथ आप से उम्मीदे हैं, और मैं फिर से कहता हूँ, एक दिन अपना सपना भी पूरा होगा, और एक हाथ में मा का हाथ, और दूसरे हाथ में जानिंग लैटर होगा, और ये जरूर सच होगा साथी, तो इसी उम्मीद के साथ में आपको फिर से all the best, पुरी टीम की तरब से, ब नमस्ते, चैमा सास्वती, थेंक यू, all the best.